समझती हूँ। और वो सक्सेस इस तरीके से है कि भारत ने first time ever in history अपनी जो exports हैं वो 400 बिलियन डॉलर्स का target अचीव कर लिया। This is big hit, मतलब बहुत ज़बरदस्त स्ट्रैटेजी उनकी exports की। 400 बिलियन डॉलर्स जो है बड़ी अचीवमेंट है। अच्छा, इसमें इसके ऊपर उनके प्राइम मिनिस्टर की तरफ से ट्वीट भी आया जिसमें उन्होंने कहा है कि first time India set an ambitious target.
India की जो जो exports हैं वो 400 बिलियन डॉलर के target पे पहुंच गई हैं और ये एक बहुत बड़ा, अब पाकिस्तान की export जो है वो बत्तीस अरब डॉलर पे है। अब उनके पास एक।
तो दोस्तों देखा आपने छोटा सा वीडियो, भारत ने 400 बिलियन डॉलर का export क्रॉस किया है। इसमें आईटी सेक्टर का जो export होता है वो इंक्लूड नहीं है। ये हमने पहली बार क्रॉस किया है। हालांकि आपको भी पता है कि India जैसी बड़ी कंट्री को ये बहुत पहले अचीव करना चाहिए। मुझे तो मेरे ख्याल से तो आज से कम से कम 10 साल पहले अचीव करना चाहिए। चलिए कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त आए, हो सकता है आगे वाले 10 साल में हम इसको 3-4 गुना बढ़ा दें, मतलब 4 की जगह ये 2 ट्रिलियन तक पहुंच जाए अगर 10 सालों में, तो हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि होगी। पहले ये पाकिस्तान का पूरा वीडियो देखते हैं, फिर वीडियो के अंतिम भाग में इस टॉपिक पर डिटेल में बात करेंगे कौन सा।
समझती हूँ। और वो सक्सेस इस तरीके से है कि भारत ने first time ever in history अपनी जो exports हैं वो 400 बिलियन डॉलर्स का target अचीव कर लिया। This is big hit, मतलब बहुत ज़बरदस्त स्ट्रैटेजी उनकी exports की। 400 बिलियन डॉलर्स जो है बड़ी अचीवमेंट है। अच्छा, इसमें इसके ऊपर उनके प्राइम मिनिस्टर की तरफ से ट्वीट भी आया जिसमें उन्होंने कहा है कि first time India set an ambitious target of 400 billion dollars of goods exports and achieved its target for the first time ever in history. और मज़े की बात यह कि मैं आपको ये बताऊं कि लास्ट ईयर अगर आप सिर्फ एक साल पहले देखें तो उन्होंने जो अपनी exports का target था जो अचीव किया था वो 292 बिलियन डॉलर्स था और इस साल 400 बिलियन डॉलर, देख कितना बड़ा जंप लगाया है। और इसमें ये भी बात है कि ये कोई ये नहीं है कि आईटी की जो है प्रोडक्ट्स हों या इस तरह से, नो, ये जो 400 बिलियन डॉलर्स की exports हैं ये टेंजिबल गुड्स हैं जो वो थ्रू कोरियर भेजते हैं पूरी दुनिया में, मतलब उनके जो भी प्रोडक्ट्स हैं जो भी exports हैं वो हैं ये, इसमें आईटी की प्रोडक्ट्स या इस तरह से कोई वो नहीं है। तो ये एक बड़ी बात है और मैं समझती हूँ कि अगर आपके जो नेबर हैं वो इतने ज़्यादा कंपटीशन में आपसे आगे हों तो अच्छी बात है, मुकाबले की फ़ज़ा तो बहुत अच्छी होती है, हमें भी जो है मुकाबले में आगे बढ़ना चाहिए और अपनी exports को बढ़ाना चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हम अपनी exports पर, वैसे तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा था कि उनके जो ये इरा है, उनके जो 3-4 साल हैं इसमें exports बहुत ज़्यादा बढ़ी हैं। अब कितनी बढ़ी हैं ये मुझे नहीं पता, लेकिन मसला ये है कि एक तो हमारी exports हैं थोड़ी सी और फिर हम कोई तवज्जो नहीं देते। हम देख लेना किस किस्म के कानों में कामों में हम फंसे हुए हैं और कहाँ हम तो हमारी एक्सपोर्ट्स, इसी को आप देख लें, जिस तरह मैंने बात की ट्रेड की, तिजारत की, कि वो दोनों कंट्रीज़ कितने एक दूसरे के दुश्मन समझे जाते हैं, वो अपनी ट्रेड जारी रखे हुए हैं, लेकिन हमने अपनी ट्रेड जो है वो ख़त्म कर दी, हमने नहीं की। हम इतने बड़े चौधरी बनते हैं, प्रधानमंत्री बनते हैं, इसको क्या करना चाहिए कि हम कहते हैं कि नहीं हम तो नहीं करेंगे भाई, ये इन्होंने किया हमारे साथ, हम तो ये नहीं करेंगे, हम तो ये करेंगे, हम तो वो करेंगे वगैरह, इस तरह की चीज़ें चलती रहती हैं। तो मैं समझती हूँ कि हमें भी आगे बढ़ना चाहिए। ये सब जो है ये अब हमें पता चल जाएगा अगले कुछ दिनों में, या ये कि ज़ाहिर है कि आप समझते हैं कि एक दो तीन दिन होंगे हमें पता चल जाएगा वहाँ पर नहीं जा रहे, क्यों नहीं जा रहे, ये सब डिटेल्स भी सामने आ जाएंगे। क्या ये वजह थी कश्मीर पे बात करने की, क्या पाकिस्तान उसमें शामिल था, पाकिस्तान की वजह से नहीं गई, या फिर ये है कि वो उसके बाद उनका विज़िट जो है वो आगे चला गया। और फिर ये भी कि जो उनका फर्दर प्लान है, लॉन्ग टर्म प्लान, क्या उसके ऊपर काम हो रहा है या दोनों कंट्रीज़ जो हैं वो ऐसा नहीं चाह रहे, ये सिर्फ जो है India की तरफ से जो है वो बताया जा रहा है। ये सब कुछ हमारे सामने आ जाएगा। लेकिन वो जो मैंने बात की कि पॉजिटिव इसलिए है कि इससे जंग जो है उसका ख़तरा टल जाएगा, यानी कि
कोई फ़र्क पड़ेगा? क्योंकि अगर आप एक चीज़ को देखें कि India की जो जो एक्सपोर्ट्स हैं वो 400 बिलियन डॉलर के target पे पहुंच गई हैं और ये एक बहुत बड़ा, अब पाकिस्तान की export जो है वो बत्तीस अरब डॉलर पे है। अब उनके पास एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि वो दुनिया को लेके आ सकें और कह सकें कि देखिए आए आप कश्मीर में आए, हम आपको ये फलां इन्वेस्टमेंट। देखिए कारोबारी शख्स जो होता है उसको कोई चीज़ नहीं चाहिए होती, उसको ये चाहिए होता है कि जनाब वो अपनी, उसको इन्वेस्टमेंट चाहिए होती है, उसको डेस्टिनेशन चाहिए जहां से वो प्रॉफिट बना सके। मैं देख रहा था कि कश्मीर के हवाले से India के पास भले India बिजनेसमैन को लेके आ रहा है, लेकिन उनके लिए वहां पे क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है बहुत सारी चीज़ों का, तो इस वजह से बिजनेसमैन इतने खुश नहीं है। मैंने ये निके एशिया और बहुत सारी और जगहों पे, और मैंने बहुत सारी ट्वीट्स भी देखी इस हवाले से। लेकिन क्वेश्चन ये है कि India ने 2018-19 में मेरा ख्याल है अपना जो target रखा था export का वो 330 बिलियन डॉलर के करीब था, अभी वो 400 अरब डॉलर पे पहुंच गए हैं। अब मुझे ये बताएं, एक तरफ पाकिस्तान बत्तीस अरब डॉलर की export करता है, तो बाकी पैसे ऐसी मांगने हैं अपने उन लोगों से, वो जो हमारे हैं फॉरेन एक्सपेट्रिएट्स जिन्हें हम वो बोलते हैं साडे जड़े, वो जिनके ऊपर सारी इमरान खान ने जिन्हें कहते ना सारे मुल्क का झुकाव उनके ऊपर है बेचारों के ऊपर, फॉरेन हमारे जो हमारा जो डायस्पोरा बाहर बैठा हुआ है। खैर एनी हो, अब बत्तीस अरब डॉलर की export और 400 अरब डॉलर की export वाले में से कौन सी बात, किसकी बात सुनी जाएगी? सिंपल सी बात है, वो 400 अरब डॉलर वाले की export सुनेंगे या तो हो ना हमारी export इस तरह के। देखें ये आज का जमाना ये है कि लोग सिंपल आपके ऊपर लोग देखते हैं कि आप फाइनेंशियली कितने ज्यादा तगड़े हैं। अगर आप फाइनेंशियली तगड़े हैं, आपकी गेम अच्छी है, आपकी पोजीशन ज़बरदस्त है, तो आप लोग आपकी बात सुनते हैं। अगर ना हो तो लोग आपको क्यों मुंह लगाएंगे? ये एक ज़ाहिर बात है, एक सवाल है मैं समझता हूँ जिसको ज़्यादा से ज़्यादा हमें आ, समझने की कोशिश करनी चाहिए। अच्छा, अब आ, एक तरफ हमने ये देखा कि जो सऊदीज़ या जो अरबी हैं वो वहाँ पहुँच गए, उन्होंने वहाँ पे ये जो कॉन्फ्रेंस में जो है वो पार्टिसिपेशन भी की और और जो प्रोमिसेस हैं वो भी किए और हमें ये सऊदी अरब ने लारा लगाया इधर इस्लामाबाद आके कि वो हमारे जो जिसे कहते हैं ना कि साथ खड़े हुए कश्मीर के मसले में, लेकिन उधर वो कश्मीर में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। उधर आपको याद होगा जब एम बी एस साहब जो है, मोहम्मद बिन सलमान साहब जब गए सऊदी अरब गए तो उन्होंने कहा कि मेरे ये बड़े भाई हैं मोदी साहब, और पाकिस्तान आए तो कहा जी कि मुझे आप आप पाकिस्तान का सफ़ीर समझें इन सऊदी अरब के अंदर। ज़ाहिर बात है सियासतदान इस तरह की बातें करते हैं, आ, लेकिन क्वेश्चन ये है कि क्या पाकिस्तान मुस्लिम ब्रदर्स को, मुस्लिम ममालिक को रोक सकता है कश्मीर में इन्वेस्टमेंट करने पे? ये है वो क्वेश्चन, जबकि आप एक तरफ वहाँ पे कॉन्फ्रेंस हो रही है और एक तरफ आप ओआईसी का इजलास बुला रहे हैं। आपको पता है कि जो इंडियंस हैं वो कुछ ना कुछ इस तरह ज़रूर करते हैं, क्योंकि देखिए वो वो भी तो पाकिस्तान को बताना चाहते हैं ना कि आपके मुकाबले में हमारी कितनी वर्थ है, हम कितने जोगे और हम आपके अंदर कितनी दरारें डाल सकते हैं। That is their job. They are protecting their national interest. The way Pakistan and we are protecting our national interest, Indians का भी तो काम है अपने नेशनल इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना। और जारी बात है किसका ज्यादा अच्छा नेशनल इंटरेस्ट प्रोटेक्ट होगा? जिसके पास रिसोर्सेज अच्छे हैं, जिसकी ग्लोबल स्टैंडिंग ज्यादा होगी, जिसको दुनिया सुनेगी। आप देखें ना कि आज इंडियंस हैं वो चाइनीज को प्रेशर डाल रहे हैं, चाइनीज इंडियन को प्रेशर डाल रहे हैं, बिकॉज उनको पता है कि हमारा मामला जो है वो एक सख्त कंपटीशन में इंडो पैसिफिक में होने वाला है। या हाल ही में जो अभी चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर की जो एक विजिट हुआ था इंडियन ओशन के ममालिक में, चाइनीज इंडियन बैकयार्ड में, वहाँ पे मामलात ख़राब होने वाले हैं। तो चाइना ये समझता है।
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आपने देखा पाकिस्तान का मतलब मीडिया इस बात को लेकर रिएक्शन दे रहा है, अच्छी बात है, रिएक्शन देना चाहिए, लेकिन पाकिस्तान को भी सोचना चाहिए कि पाकिस्तान और भारत में जो मतलब एग्रीकल्चर के क्षेत्र में एक जैसी चीज़ें होती हैं, लेकिन पाकिस्तान आज गेहूं तक मतलब दूसरे देशों से ले रहा है, तो ये कितनी शर्म की बात है। आज़ादी के वक्त जो पंजाब का सत्तर प्रतिशत हिस्सा था वो पाकिस्तान के कब्जे में गया था, मतलब पाकिस्तान के पास गया था, और भारत के पास तीस परसेंट हिस्सा था। मैं ओवरऑल यूनाइटेड पंजाब की बात कर रहा हूँ, जैसे यूनाइटेड बंगाल था वैसे ही पंजाब की बात कर रहा हूँ। बंगाल का भी आपको पता है कि ज़्यादातर हिस्सा बांग्लादेश में गया था, तो ये आप समझ सकते हो दोस्तों। तो अब पाकिस्तान की क्या हालत है कि वो गेहूं तक बाहर से ले रहे हैं, वहाँ के किसानों की क्या हालत है आप देख सकते हो। तो भारत ने जो 400 बिलियन डॉलर का एक नंबर क्रॉस किया है, मेरे हिसाब से तो इसको डेफिनेटली अगले पाँच साल में हमें तीन गुना करना चाहिए, मतलब 400 से 1500 तक पहुँचे, साढ़े तीन गुना करें तो बहुत बड़ी बात होगी। डेढ़ ट्रिलियन करें, अगले दस साल में दो ट्रिलियन से ऊपर जाने की कोशिश करें तो बहुत बड़ी बात होगी, और ये संभव भी है।
क्योंकि आप समझ सकते हैं इसमें आईटी सेक्टर इंक्लूड नहीं है और दुनिया का नंबर वन अभी जो देश है वो चाइना है। 3.53 ट्रिलियन का export है उसका। ये मतलब ऑब्वियसली अमेरिका हो या यूरोपियन कंट्री हो, सबसे ज़्यादा है। आपको भी पता है कि चाइनीज़ माल किस तरीके से उन्होंने चाइना ने बेसिकली अगर ये पिछले 20 साल की बात करें उसमें किस तरीके से उन्होंने ग्रोथ की है। ऐसे ही कुछ हम भी कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते हैं। अगले 15-20 साल में हम भी अगर ढाई ट्रिलियन, ट्रिलियन, तीन ट्रिलियन के करीब पहुंचते हैं और चाइना पर डिपेंडेंट कम होती है, चाइना का कांस्टेंट रह सकता है और हमारा बढ़ सकता है, फिर जाकर एक ग्रोथ आने के बाद हमारा भी कांस्टेंट हो सकता है, कांस्टेंट हो सकता है, तो ये अच्छी बात होगी। आपको क्या लगता है इस टॉपिक के बारे में? मेरे हिसाब से तो 400 बिलियन इंडिया को बहुत पहले क्रॉस करना चाहिए था, आज से 10 साल पहले क्रॉस करना चाहिए था, 2000 एटलीस्ट 10 में क्रॉस करना चाहिए था। आज हमें 1 ट्रिलियन के export पे तो रहना चाहिए था। इंडिया इतना मतलब बड़ा देश है, इतनी सारी चीज़ें हम बना सकते हैं। तो आपको क्या लगता है इस टॉपिक के बारे में? प्लीज़ comment करिए। डेफिनेटली 400 बिलियन भी हमारे लिए एक सेलिब्रेट करने का दिन है।